Hello everyone, this is zero chemistry and last lecture में हमने देखा था जो नाइन्थ क्लास का चैप्टर नंबर वन है मैटर इन our surrounding, उसमें हमने देखा था मैटर क्या होता है, मैटर कौन कौन सी स्टेट में एग्जिस्ट करता है। हमने देखा था कि मैटर जो होता है उसकी पांच स्टेट्स होती हैं, solid, liquid, gas and plasma state, और लास्ट जो स्टेट था वो था हमारे पास बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो इतना हमने लास्ट लेक्चर में देख लिया था। आज हमने वहाँ पर से आगे देखना है कि मैटर मैटर पर जब क्या करा जाता है, टेम्परेचर चेंज करा जाता है, मैटर का जब प्रेशर चेंज किया जाता है तो वो किस तरीके से बिहेव करता है। तो चलिए आज का लेक्चर में हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि जो effect of change of temperature है, मैटर का जब हम क्या करते हैं, टेम्परेचर चेंज करते हैं, ठीक है, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है मैटर पे। तो अगर बात करें हम कि अगर मैटर कौन से स्टेट में है, सॉलिड स्टेट में है, मैटर कौन से स्टेट में है, सॉलिड स्टेट में है। सॉलिड स्टेट में जब मैटर होता है, अगर हम उसको हीट करते हैं, उसको अगर हम हीट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, जब हम हीट करते हैं तो वो क्या होता है, सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में चला जाता है, ठीक है। कहाँ चला जाता है, लिक्विड स्टेट में चला जाता है। जब हम लिक्विड स्टेट को हीट करते हैं तो वो कहाँ चला जाता है, वो चला जाता है गैसियस स्टेट में, सभी को पता होगा। अगर एग्जाम्पल की बात करें हम तो यहाँ पर हमारे पास जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं मैं आइस का, आइस का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो आइस क्या होता है, <clears throat> यहाँ पर आइस मेरे पास सॉलिड स्टेट में होता है। आइस किस में होता है, सॉलिड स्टेट में होता है। फिर अगर हम आइस को क्या कर देते हैं, गर्म कर देते हैं, तो आइस को गर्म करने पर हमें क्या मिल जाता है, वाटर मिलता है। वाटर कौन सी स्टेट में आ जाता है, वाटर आ जाता है यहाँ पर लिक्विड स्टेट में। और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर और गर्म करते हैं अगर वाटर का, तो वो गैसियस स्टेट में चला जाता है। तो हमको क्या प्राप्त होता है, वाटर, वाटर के वेपर्स प्राप्त होते हैं, वाटर वेपर्स। तो हमें वाटर के वेपर्स प्राप्त होते हैं। I think इतना सबको पहले से ही पता होगा कि अगर हम टेम्परेचर चेंज करते हैं तो मैटर किस तरीके से बिहेव करता है। मैटर का <coughs> बिहेवियर उसके टेम्परेचर चेंज करने के साथ ही बदल जाता है, उसका स्टेट में चेंज आ जाता है। जैसे सॉलिड स्टेट को हीट करने पे क्या हो चुका है, यहाँ पर लिक्विड स्टेट में चला जाता है, और लिक्विड स्टेट को यहाँ कर अगर हम गर्म करते हैं तो वो गैसेस स्टेट में चला जाता है, ठीक है। अब इसका अगर उल्टा करें हम, अगर हम उसी चीज़ को यहाँ पर ठंडा करने की कोशिश करें, अगर गैसेस को हम ठंडा करें तो गैसेस ठंडे होकर किस में चले जाते हैं, कौन से स्टेट में चले जाते हैं, लिक्विड स्टेट में चले जाते हैं। अगर गैसेस को ठंडा किया जाता है तो वो लिक्विड स्टेट में चले जाते हैं। फिर अगर लिक्विड स्टेट को भी और ज़्यादा ठंडा किया जाता है वो कहाँ चले जाता है, यहाँ पर सॉलिड स्टेट में चला जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए आप अगर आइस वाटर को देखें तो यहाँ पर इससे आसानी से आप यहाँ पर समझ पाएंगे, ठीक है। अब अगर यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, इतनी बात तो सबको समझ में आती है मुझे लगता है, ठीक है। अब यहाँ पर दो टर्म आते हैं, ठीक है, दो टर्म कौन कौन से आते हैं, एक आता है लेटेंट हीट, ठीक है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होता है, और second one is latent heat of vaporisation, ठीक है। यहाँ पर दो टर्म आपको देखने को मिलेंगे। लेटेंट हीट क्या होता है, गुप्त ऊष्मा। लेटेंट हीट मतलब गुप्त ऊष्मा, हिंदी में कहा जाता है गुप्त ऊष्मा, ठीक है। अब अगर हम देखें, जैसे वाटर का मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, वाटर का एग्जांपल ले लेता हूँ। वाटर क्या होता है, एच टू ओ, ठीक है। एच टू ओ है हमारे पास, तो आइस में भी एच टू ओ ही रहेगा, ठीक है। अगर मैं, अ, यहाँ पर आइस की बात करूँ तो आइस मेरे पास है, आइस से मेरे को वाटर में चेंज करना है, ठीक है। वाटर में चेंज करना है तो यहाँ पर क्या देना पड़ेगा, हीट देनी पड़ेगी, ठीक है। तो आइस से अगर मुझे वाटर में चेंज करना है तो यहाँ पर टेम्परेचर कितना रहता है, ठीक है। आपको पता होगा कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर यहाँ पर ये प्रोसेस होती है। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या है, यहाँ पर वाटर भी प्रेजेंट है, आइस प्रेजेंट है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर ही वाटर भी प्रेजेंट रहेगा। तो बट अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर वो मेल्टिंग की प्रोसेस शुरू हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर मेल्टिंग की प्रोसेस शुरू हो जाती है और जैसे ही यहाँ पर मेल्टिंग होगी तो यहाँ पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड आइस से जीरो डिग्री सेंटीग्रेड वाटर प्राप्त हो जाता है। तो अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि यहाँ पर तो ये आइस में था, ठीक है, आइस तो किसमें था, सॉलिड स्टेट में था, और वाटर कौन सी स्टेट में जा चुका है, वाटर यहाँ पर लिक्विड स्टेट में जा चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आइस सॉलिड स्टेट में है और वाटर में लिक्विड स्टेट में हो चुका है। बट यहाँ पर टेम्परेचर की बात करें, अगर हम अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही है, और यहाँ पर वाटर का टेम्परेचर अगर देखें तो वो भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ही है। तो अब यहाँ पर बात आती है कि जो ये हीट थी, ठीक है, ये हीट जब हमने इसने हीट एब्जॉर्ब करी तो वो हीट गई कहाँ, तो वो हीट प्रेजेंट रहती है एज लेटेंट हीट, तो उसी हीट को कहते हैं हम यहाँ पर लेटेंट हीट, ठीक है। तो अगर हम टेम्परेचर देख रहे हैं जब, तो यहाँ पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है और वाटर में भी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, तो वो जो हीट इन्वॉल्व होती है इस इस प्रोसेस में, उसी को क्या कहा जाता है, यहाँ पर लेटेंट हीट कहा जाता है, गुप्त ऊष्मा कहा जाता है, क्योंकि ये क्या हमको यहाँ पर किस चीज़ के लिए होती है यूज, ये स्टेट चेंज करने के लिए यूज हो जाती है, ठीक है, स्टेट चेंज होने के लिए यूज हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर सॉलिड स्टेट में प्रेजेंट है और यहाँ पर वो कौन से स्टेट में चला जा चुका है, अब लिक्विड स्टेट में जा चुका है, ठीक है। तो वो यूज किस चीज़ के लिए हो जाती है, यहाँ पर स्टेट चेंज के लिए यूज हो जाती है, ठीक है। इतनी बात I think आपको समझ में आ चुकी होगी। अब यहाँ पर लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होता है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होता है, तो यहाँ पर अगर हम समझे इसको, तो यहाँ पर इसकी डेफिनेशन जो दी गई है, the amount of heat energy that is required to change one K G of solid, ठीक है। हमको पता है यहाँ पर सॉलिड हमने क्या ले लिया, आइस ले लिया, तो इसका कितना लेना हमको, वन के जी लेना है, ठीक है। एक किलोग्राम क्या लेना हमको, सॉलिड लेना है, उसको हमको किस में चेंज करना है, लिक्विड में चेंज करना है। तो सॉलिड को लिक्विड में चेंज करने के लिए किस पर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। अभी जितना भी यहाँ पर क्या है, प्रेशर है, ठीक है, उस प्रेशर में अगर हमको चेंज करना है किसको, वन के जी सॉलिड को किस में, लिक्विड में चेंज करना है, तो उसके लिए जितनी भी हीट की हमें ज़रूरत होगी, उसके लिए जितनी भी हीट की ज़रूरत होगी उसे ही क्या कहा जाता है, उसे ही लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहा जाता है, उसे ही लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहा जाता है, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, मेल्टिंग की प्रोसेस है, मेल्टिंग की प्रोसेस में क्या चाहिए होगी, यहाँ पर सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में चेंज करने के लिए कुछ हीट रिक्वायर्ड होगी, ठीक है। अगर हमको बर्फ़ को गलाना है, ठीक है, हमारे पास आइस था, हमको बर्फ़ गलाना है और उसको चेंज करना है वाटर में, तो उसको वाटर में चेंज करने के लिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जितनी एनर्जी ज़रूरत होगी उस एनर्जी को क्या कहेंगे हम, उसी एनर्जी को हम कहेंगे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूज़न, ठीक है। बट हमारे पास कंडीशन क्या है कि जो हमारे पास क्या है, सॉलिड होना चाहिए वो वन के जी होना चाहिए और जो प्रेशर होना चाहिए वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमको लेना है, ठीक है। तो उस कंडीशन में ही हम यहाँ पर क्या कहेंगे, इसे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूज़न कहेंगे, ठीक है, फ्यूज़न यहाँ पर कहेंगे, ठीक है। आगे बात समझ में इतनी। अब यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ क्या आती है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन का टर्म कब यूज करेंगे हम, तो वेपराइजेशन की प्रोसेस देखेंगे सबसे पहले तो, ठीक है। यहाँ पर मेल्टिंग की प्रोसेस थी, अब यहाँ पर वेपराइजेशन की प्रोसेस आ जाएगी। यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर लिक्विड स्टेट में अगर मैं वाटर ले लेता हूँ, वाटर वेपराइजेशन कब होता है, वाटर का वेपराइजेशन कब होता है, यहाँ पर वाटर है और यहाँ पर वाटर, तो यहाँ पर वाटर कौन से, यहाँ पर हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर है, ठीक है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर है लिक्विड स्टेट में, ठीक है। और यहाँ पर वाटर वेपर हमको मिलने लग जाता है, वाटर वेपर मिलने लग जाता है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर वेपर मिलने लग जाता है। और यहाँ पर एक कौन से स्टेट में आ जाता है, गैसेस स्टेट में आने लग जाता है। तो यहाँ पर अगर बात करें हम कि वेपराइजेशन की प्रोसेस है, यहाँ पर टेम्परेचर तो सेम है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड और यहाँ पर भी टेम्परेचर सेम है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन यहाँ पर स्टेट चेंज हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर वाटर कौन से स्टेट में था, लिक्विड स्टेट में था, और यहाँ पर जब वाटर वेपर बन गया तो वो गैस स्टेट में चला गया। तो यहाँ पर जो भी एनर्जी यहाँ पर हमने उसको दी, हीट एनर्जी के रूप में देते हैं हम एनर्जी, ठीक है, पानी को जब हम गर्म करते हैं तो वो जो यहाँ पर रिक्वायर्ड होती है किसके लिए, वन के जी लिक्विड। तो हमको लिक्विड कितना लेना है, एक किलोग्राम लिक्विड लेना है। एक किलोग्राम लिक्विड को किसमें, वेपर, वाटर वेपर में चेंज करने के लिए क्या, जितने की हमको क्या चाहिए होगा, यहाँ पर, यहाँ पर हीट एनर्जी चाहिए होगी, उसी को हम क्या कहेंगे यहाँ पर <clears throat> क्या कहेंगे, यहाँ पर कहेंगे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। I think इतनी बात आपको समझ में आती होगी। तो यहाँ पर दो चीज़ें हमारे को यहाँ पर पता चल चुकी है। एक तो क्या है, latent heat of fusion. Latent heat of fusion कब यूज होगा, जब कौन सी प्रोसेस होगी, सॉलिड से यहाँ पर लिक्विड में चेंज कर रहे होंगे, तो वहाँ पर हम टर्म यूज करेंगे क्या, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। और जब यहाँ पर लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में हमको चेंज करना है, ठीक है, उस टाइम जो यहाँ पर एनर्जी यहाँ पर यूज होगी उसको कहेंगे हम लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। बस यहाँ पर कंडीशन याद रखनी है कि जो यहाँ पर प्रेशर रहेगा वो एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहेगा, और जो यहाँ पर क्या मास लेंगे हम उसका वन के जी मास लेंगे, ठीक है, वन के जी मास लेंगे जो भी हम जब लेंगे। अगर फ्यूज़न के कंडीशन में हम बात करें तो वहाँ पर सॉलिड का वन के जी की बात होगी, और जहाँ पर यहाँ पर हम वेपराइजेशन की बात करेंगे तो वहाँ पर लिक्विड स्टेट का वन के जी हमको लेना है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर।
तो ये हमने देख लिया कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है किस पर, यहाँ पर मैटर पे। तो टेम्परेचर के बढ़ाने से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सॉलिड स्टेट को लिक्विड स्टेट में चेंज कर सकते हैं, लिक्विड स्टेट को गैसेस स्टेट में चेंज कर सकते हैं। फिर अगर हम इसको ठंडा कर दें गैस को, तो हम यहाँ पर लिक्विड स्टेट में पहुँच जाते हैं। इसको अगर और ठंडा करें तो हम सॉलिड स्टेट में यहाँ पर पहुँच जाते हैं। इतनी बात I think सबको समझ में आती है। फिर यहाँ पर नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ किस चीज़ के effect of change of pressure की, कि प्रेशर चेंज करने पर यहाँ पर मैटर में कौन सा इफेक्ट देखने को मिलेगा, मैटर में किस प्रकार का चेंज आएगा, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं, यहाँ पर मेरे पास गैस, यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर मेरे पास गैसेज हैं, यहाँ पर कौन है, यहाँ पर गैसेज हैं। गैस को अगर मैं क्या कर देता हूँ, ये मेरे पास कोई सिलेंडर है, ठीक है, ये मेरे पास कोई सिलेंडर है और ये उसके ऊपर पिस्टन लगा हुआ है, ये उसके ऊपर पिस्टन लगा रखा है। तो जब भी पिस्टन क्या करते हैं, हम प्रेस करते हैं, तो प्रेस करने के बाद इतना हमने प्रेशर लगाया कि इसके जो पार्टिकल्स, हमको पता है कि जो मैटर बनता है वो पार्टिकल से मिलकर बना होता है। यहाँ पर जब भी इस पर क्या लगेगा, प्रेशर लगेगा, तो इसके पार्टिकल्स पास पास आएंगे और जितने प्रेशर ज़्यादा बढ़ाते जाएंगे वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा, किसमें, यहाँ पर लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाएगा। यहाँ पर वो गैसेस स्टेट में था, गैसेस स्टेट में अगर हम प्रेशर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर जो गैस है वो लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाएगी। अब इसमें अगर हम और ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं तो इसके जो पार्टिकल्स हैं वो पार्टिकल्स और ज़्यादा पास आ जाएंगे, वो पार्टिकल्स और ज़्यादा पास आ जाएंगे और पास आने से यहाँ पर वो सॉलिड स्टेट में पहुँच जाएगा। तो अगर हम यहाँ पर क्या करें, गैस पर हम यहाँ पर प्रेशर अप्लाई करें, प्रेशर अप्लाई करें तो वो लिक्विड स्टेट में पहुंच सकता है। अब उसमें और ज़्यादा प्रेशर अगर हम अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर हम उसको वो किस में पहुंच जाएगा, यहाँ पर सॉलिड स्टेट में पहुंच जाएगा। तो I think इतनी बात सबको समझ में आती है। फिर यहाँ पर हम एक एग्जाम, एक चीज़ और लेते हैं। यहाँ पर हम सबने, अगर मैं आपसे पूछूं कि ड्राई आइस क्या होता है, ड्राई आइस किसे कहते हैं, ठीक है, ये एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, ये जनरली पूछ लेता हूँ हर बार, ठीक है, किसी न किसी एग्जाम में पूछ ही लेता हूँ इसको कि ड्राई आइस क्या होता है। <laughs> तो I think सबको पता होगा ड्राई आइस क्या होता है। तो ड्राई आइस क्या होता है, ड्राई आइस है यहाँ पर C O two, C O two gas, carbon dioxide gas को जब हम जमा देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को जब हम जमा देते हैं तो यहाँ पर कौन सा क्या मिलता है हमें, हमें ड्राई आइस मिलता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो जमा हुआ रूप है, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं यहाँ पर ड्राई आइस कहते हैं। यहाँ पर ये क्या होता है, अब अगर जो ड्राई आइस है उसको हम अगर ऐसे ही ले लेते हैं, ठीक है, सबने देखा होगा, अगर किसी ने देखा होगा इसको, तो अगर हम क्या ड्राई आइस को ऐसे ही नॉर्मली कमरे में छोड़ दें, ठीक है, तो ड्राई आइस क्या होता है, जो ड्राई आइस है ये ड्राई आइस सी ओ टू जो फ्रीज्ड है, ये डायरेक्टली किस में चेंज हो जाता है, डायरेक्टली यहाँ पर गैसियस स्टेट में चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, इसको हमारे पास अभी सॉलिड में है और इसको अगर क्या कर देते हैं हम कमरे में छोड़ देते हैं ऐसे ही, तो ये सीधे डायरेक्टली लिक्विड में ना जाके सीधे कौन सी स्टेट में चला जाता है, गैसियस स्टेट में चला जाता है, ठीक है। तो ये भी याद रखेंगे हम कि जो ड्राई आइस होता है वो सॉलिड स्टेट से डायरेक्ट किस में चला जाता है, गैसियस स्टेट में चला जाता है। और ड्राई आइस बोलते किसको है, ड्राई आइस बोलते हैं सी ओ टू को। जब सी ओ टू को हम जमा देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को जमा देते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, ड्राई आइस कहा जाता है। तो ये हमारे पास क्या था, effect, effect of change of pressure, ठीक है।
फिर यहाँ पर बात करते हैं हम कि अगर हम इंटर कन्वर्जन करें, ठीक है, आपस में इनको कैसे बदल सकते हैं हम, उन प्रोसेस उन प्रोसेसेस को क्या कहते हैं जिनसे हम स्टेट ऑफ मैटर को एक दूसरे में चेंज करते हैं। तो हमको पता है यहाँ पर सॉलिड स्टेट, हमको पता है सॉलिड स्टेट, सॉलिड स्टेट को हम चेंज कर सकते हैं लिक्विड में, ठीक है, सॉलिड स्टेट को चेंज कर सकते हैं लिक्विड में, इसको कहा जाता है फ्यूज़न, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, फ्यूज़न, इस प्रोसेस को फ्यूज़न कहा जाता है। मेल्टिंग भी इसी को कहते हैं, ठीक है, मेल्टिंग भी इसी को कहते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें, अगर लिक्विड से वापस हमको किस में आना है, लिक्विड को अगर हम जमा दें तो इसको कहा जाता है सॉलिडिफिकेशन, सॉलिडिफिकेशन, ठीक है, इसको सॉलिडिफिकेशन कहा जाता है। तो अगर सॉलिड से लिक्विड में चेंज करते हैं हम तो उसको फ्यूज़न कहा जाता है, <clears throat> ठीक है। अगर लिक्विड से सॉलिड में चेंज करें उसको सॉलिडिफिकेशन कहा जाता है। हिंदी में बात करें तो इसको संगलन कहा जाता है, ठीक है। और सॉलिडिफिकेशन को इसको क्या कहा जाता है, इसको भूल गया यार मैं इसका हिंदी नाम, रहने दो, चलो <laughs> देख लेना जो भी कहते हैं सॉलिडिफिकेशन को, ठीक है। लिक्विड से अगर मैं बात करूं, लिक्विड से गैस में जाना है मुझे, तो सबको पता है लिक्विड से गैस में जाने को क्या कहते हैं, वेपराइजेशन कहते हैं, वाष्पीकरण कहते हैं, इसको वाष्पीकरण कहा जाता है, ठीक है। और अगर बात करें कंडेंसेशन, ठीक है, कंडेंसेशन की प्रोसेस क्या होती है, जब गैसियस स्टेट को हम किस में चेंज कर लेते हैं, लिक्विड में चेंज कर लेते हैं, तो क्या होता है यहाँ पर, कंडेंसेशन होता है, ठीक है, इसको कंडेंसेशन कहा जाता है। फिर अगर बात करें सॉलिड से अगर डायरेक्टली कहाँ जा रहे हैं हम, सॉलिड से अगर डायरेक्टली हम गैसियस स्टेट में चेंज कर दें तो यहाँ पर इस प्रोसेस को कहा जाता है सब्लिमेशन। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, सब्लिमेशन कहा जाता है। और अगर गैसेस को हम डायरेक्टली किस में, डायरेक्टली सॉलिड स्टेट में चेंज कर दें तो इसको डिपोजिशन कहा जाता है। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, डिपोजिशन। तो यहाँ पर से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं कि जब भी हम क्या करते हैं, सॉलिड को लिक्विड में चेंज करते हैं तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है। फिर वो पूछ लेता है कि अगर, तो ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, सॉलिड से डायरेक्ट गैस में जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, गैस से, गैस से डायरेक्ट सॉलिड में जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। तो ये सब के नाम आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। तो इसको भी याद रख लेना क्योंकि यहाँ पर से क्वेश्चन जरूर बनता है। फिर नेक्स्ट अगर आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर एक टॉपिक आता है इवेपोरेशन। आगे कौन सा टॉपिक आता है, इवेपोरेशन, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, हिंदी में कहा जाता है इसको वाष्पन, ठीक है। ये कौन सी प्रक्रिया है, अभी सब लोगों को पता है कि वेपराइजेशन क्या होता है। वेपराइजेशन क्या होता है, वेपराइजेशन होता है यहाँ पर लिक्विड टू गैसेस स्टेट में अगर हम चेंज करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर <coughs> मैटर को अगर लिक्विड से गैसेस स्टेट में चेंज कर रहे हो तो इस प्रोसेस को कहा जाता है वेपराइजेशन, वेपराइजेशन। लेकिन वेपराइजेशन की जो प्रोसेस होती है, ठीक है, वेपराइजेशन की जो प्रोसेस होती है वो बॉइलिंग पॉइंट पे होती है, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट जैसा हमको पता है कि वाटर क्या होता है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है Hundred degree centigrade, hundred degree centigrade. तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड जब पानी का टेम्परेचर पहुंच जाता है, यानी कि उसके सारे क्या, जब भी हम पानी को गर्म करते हैं उसके अंदर एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स हैं, एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, सबके सबका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। फिर जब इनका टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड होगा तो वो उबलने लग जाते हैं। उबलने के बाद क्या होगा, वो किस में चले जाते हैं, यहाँ पर लिक्विड स्टेट से गैसियस स्टेट में चले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी ये प्रोसेस होगी तो उसको कहा जाएगा वेपराइजेशन। बट अगर, अगर हम बात करें इवेपोरेशन की, तो इवेपोरेशन क्या होता है, वेपर तो यहाँ पर भी बनेंगे, ठीक है, वेपर तो इवेपोरेशन में भी बनेंगे। देखो आपने एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए बात करूँ मैं तो आपने नदी में देखा होगा, नदी में क्या होता है, भाप उठती रहती है, वेपर बन-, बनते रहते हैं, बट वहाँ पर पानी उबल तो रहा नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी प्रोसेस हो रही है, तो वो प्रोसेस हो रही होती है इवेपोरेशन की। अब ये होता क्या है, अब जब भी हम बात करें तो यहाँ पर पानी के सरफेस पर भी कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स रहेंगे उसके, ठीक है। इवेपोरेशन को समझते हैं, जो पानी का सरफेस है वहाँ पर उसके कुछ मॉलिक्यूल्स रहेंगे, पानी के सरफेस पर जो भी मॉलिक्यूल्स रहेंगे उनकी कुछ एनर्जी होगी। अब वो एनर्जी क्या करते हैं, वहाँ से आसपास के एनवायरनमेंट से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है, एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं और वहाँ पर जो स-, उसके सरफेस पे जो भी मॉलिक्यूल्स रहते हैं वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके वहाँ पर से उड़ जाते हैं, ठीक है। इतनी एनर्जी गेन कर लेते हैं कि वहाँ से वो सरफेस छोड़ देते हैं। जब वो सरफेस छोड़ते हैं तो वहाँ पर वेपर बन जाते हैं। तो वेपर बनने का कारण क्या है, वो आसपास से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं, वहाँ से सरफेस को छोड़ देते हैं। तो ये उसका वेपर <laughs> इवेपोरेशन की प्रोसेस होती है। तो इवेपोरेशन की प्रोसेस में भी वेपर बनेंगे, बट यहाँ पर क्या होगा, जो भी इवेपोरेशन की प्रोसेस जब भी होती है तो वो कब होती है, वो बॉइलिंग पॉइंट से नीचे के टेम्परेचर पर होती है, ठीक है। अगर बात करें तो इवेपोरेशन की प्रोसेस क्या है, तो अगर कभी भी क्या हो, कभी भी लिक्विड से गैसेज स्टेट में, ठीक है, कोई मैटर चेंज हो रहा है और वो क्या हो रहा है, बिलो किसके, बिलो बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट से नीचे। अगर मैं बात करूं वाटर के केस में तो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड है। 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान पर, 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान पर जब भी क्या होगा, वाटर के मॉलिक्यूल क्या होंगे, वाटर के मॉलिक्यूल यहाँ पर लिक्विड स्टेट से गैसेज स्टेट में यानी कि वेपर में चेंज हो जाएंगे। तो उस प्रोसेस को क्या कहेंगे हम, यहाँ पर इवेपोरेशन कहेंगे, ठीक है। अब इवेपोरेशन की प्रोसेस जो होती है इसको यहाँ पर इफेक्ट करने वाले बहुत से फैक्टर होते हैं, उन फैक्टर्स के बारे में हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो सबसे पहले है सरफेस एरिया। सरफेस एरिया सबसे जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा, ठीक है, अगर सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, सरफेस एरिया यानी कि जैसे आपने, अगर मैं बात करूँ तो पानी ले लिया आपने, अगर आपने गिलास में रखा है पानी को तो, और एक तरफ आपने किसी किस में रखा है, एक प्लेट में रख दिया पानी को, तो जो प्लेट है, प्लेट में पानी का जो है सरफेस एरिया ज़्यादा होगा और जो गिलास है उसमें पानी का जो सरफेस एरिया वो कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं तो इवेपोरेशन की प्रोसेस में जो इवेपोरेशन है इवेपोरेशन भी यहाँ पर बढ़ जाता है, ठीक है। जैसे जैसे हम क्या कर देते हैं, सरफेस एरिया बढ़ाते हैं, वैसे ही यहाँ पर इवेपोरेशन की प्रोसेस भी बढ़ जाती है, मतलब अमाउंट ऑफ इवेपोरेशन वो भी बढ़ जाता है। फिर अगर मैं बात करूँ टेम्परेचर की, अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करता हूँ तो यहाँ पर क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो आपने देखा होगा कि जब भी टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो वहाँ पर क्या होता है, वेपर जल्दी बनने लग जाते हैं, उनको एनर्जी आसानी से मिल जाएगी। जो सरफेस पे उसके मॉलिक्यूल्स हैं किसी भी मैटर के, वो उनको आसानी से एनर्जी मिल जाएगी, और जब भी उनको एनर्जी मिलेगी तो वो आसानी से वहाँ पर सरफेस को छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो टेम्परेचर बढ़ाने पर भी यहाँ पर इवेपोरेशन की जो अमाउंट है वो बढ़ जाती है। फिर यहाँ पर मैं बात करूँ ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी आर्द्रता होती है, यानी कि नमी। जिस दिन भी एनवायरनमेंट में नमी ज़्यादा होगी, <coughs> अब हम बात करें यहाँ पर कि अगर क्या है, यहाँ पर पहले ही क्या है, वाटर के मॉलिक्यूल प्रेजेंट है एनवायरनमेंट में, तो अगर मैं यहाँ से क्या, यहाँ पर मेरे पास कोई है, ठीक है, यहाँ पर मेरे पास ये रखे हुए हैं, यहाँ इसके यहाँ वाटर के मॉलिक्यूल है इसके सरफेस में भी, तो ये यहाँ अगर यहाँ पहले से वाटर के मॉलिक्यूल प्रेजेंट है एनवायरनमेंट में, ठीक है, वाटर के मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, तो ये यहाँ से रेट कम हो जाएगा, इनका जो यहाँ सरफेस छोड़ के जाने वाले जो यहाँ से मॉलिक्यूल होंगे वो कम जाएंगे। जिस दिन यहाँ पर एनवायरनमेंट ड्राई रहेगा, ठीक है, यहाँ पर तो ह्यूमिडिटी थी, ह्यूमिडिटी थी उस दिन, तो उस दिन यहाँ पर क्या होगा, ये यहाँ पर से एनवायरनमेंट में कम जाएंगे, तो यहाँ पर एवेपोरेशन की प्रोसेस कम होगी। बट जिस दिन यहाँ पर ड्राई एनवायरनमेंट रहेगा, एनवायरनमेंट जिस दिन ड्राई है, जहाँ ह्यूमिडिटी नहीं होती जिस दिन, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि कपड़े जिस दिन ह्यूमिडिटी नहीं होती उस दिन आसानी से सूख जाते हैं, एकदम से सारा पानी उड़ जाता है। लेकिन जिस दिन क्या होता है, जिस दिन आर्द्रता रहती है, नमी रहती है वायुमंडल में, यानी कि आपके <coughs> वातावरण में जिस दिन क्या रहता है, नमी रहती है, उस दिन यहाँ पर क्या नहीं होता, यहाँ पर आसानी से कपड़े सूखते नहीं हैं। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ह्यूमिडिटी बढ़ती है तो एवेपोरेशन क्या होता है, एवेपोरेशन कम होता है उस दिन। अब बात करते हैं विंड स्पीड की। अब विंड स्पीड बढ़ेगी तो विंड स्पीड बढ़ रही है, तो जितने ज़्यादा विंड स्पीड होगी, काइनेटिक एनर्जी है, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, वहाँ पर आपने कपड़े डाले होंगे जो सुखाने के लिए, कपड़ों पर जितनी तेज़ हवा लगेगी उतने जल्दी उनको एनर्जी मिलेगी, ठीक है, उसके जो कपड़ों के सरफेस पे जो पानी के मॉलिक्यूल जो लगे होंगे उनको एनर्जी मिलेगी, और जितनी ज़्यादा एनर्जी मिलेगी वो आसानी से वहाँ से सरफेस छोड़ के वेपर में चेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पर विंड स्पीड बढ़ेगी तो साथ ही साथ यहाँ पर एवेपोरेशन का जो अमाउंट है वो भी बढ़ जाएगा। तो I think आपको समझ में आ चुका होगा कि सरफेस एरिया बढ़ने से क्या फ़र्क पड़ता है एवेपोरेशन पे, टेम्परेचर बढ़ने से एवेपोरेशन पे क्या फ़र्क पड़ता है, यहाँ पर ह्यूमिडिटी बढ़ने से एवेपोरेशन पे क्या फ़र्क पड़ता है, और विंड स्पीड से भी एवेपोरेशन पर क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो I think आप लोगों को ये सब समझ में आ चुका होगा, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। कल हम क्या करेंगे, इन इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे हमारे पास, चैप्टर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करेंगे, सारे क्वेश्चन हम यहाँ पर देखने वाले चैप्टर से रिलेटेड, ठीक है, कि कौन-कौन से क्वेश्चन इस चैप्टर में बन सकते हैं, उनको हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तब तक पढ़ते रहिए, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।